Dosto Namaste, मैं प्रवीण अपने चैनल Prakritik Gaon से आप सभी को स्वागत करता हूं। आप सभी को नमस्कार, आप सभी को प्रणाम, आप सभी को ढेर सारा प्यार। देखिए पंगेसियस की जो है harvesting हमारे Farm पर चल रही है आजकल। हमने जो है बहुत ही एक दो महीने पहले बच्चों को डाला था और प्रॉपर दाना खिलाया और ठंड के पहले पहले अभी हमारे दूसरे नर्सरी तालाब में 200 से 250 ग्राम के बच्चे तैयार हैं। उनको भी हमको दो महीने के अंदर जो है अभी इनको तैयार करके दिसंबर के पहले पहले तक उनको हार्वेस्ट कर देना है। दोस्तों अगर अच्छे से Farming करी जाए तो बहुत ही अच्छी तरीके से Farming होती है अगर हम प्रॉपर वे में करें। ख़ास तौर से हाई डेंसिटी Fish के लिए आपको पानी को पालना बहुत बेहद ज़रूरी है। पानी को अगर अच्छे से पाल लिया, हमने समय-समय पर कुछ बातों का ध्यान दिया जो सभी हाई डेंसिटी Fish वालों को जो जो पालन करते हैं उनको ध्यान देना चाहिए। सबसे पहले मैंने क्या किया, इनके में मैं जितने भी हमारे तालाब हैं सब में हम डेली वाटर एक्सचेंज करते हैं। मतलब एक पंप से पानी गिराते हैं फ्रेश वाटर, और दूसरे पंप से पानी निकाल कर खेतों में डालते हैं या फिर उस तालाब में डालते हैं जिसमें आईएमसी मछली का पालन कर रहे हैं। तो हम डेली जो है वाटर एक्सचेंज करते हैं हमारे जितने भी तालाब हैं। दूसरी चीज़, हम इनको प्रोबायोटिक्स खिलाते हैं। लोग कहते हैं प्रोबायोटिक का क्या है, ये तो एक्स्ट्रा हो जाएगा, कुछ भी एक्स्ट्रा पैसा इंक्लूड नहीं होता है। प्रोबायोटिक खिलाएंगे तो आपके वो मछलियों की वेट इतनी अच्छी होगी, अब इतना अच्छा आप गेन करेंगे, उसमें सब कुछ उनका जो है जितनी भी सब दवाइयाँ हैं सबका पाँच रुपया बस जो है कॉस्ट जाता है। तो इतनी अच्छी बढ़वार होगी कि आपका जो है सब कुछ उसी में निकल जाता है। आप ऐसा मत सोचिए कि हम प्रोबायोटिक खिलाएंगे या कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें खिलाएंगे, दवाइयाँ देंगे तो वो सब चीज़ें जो है हमारी एक्स्ट्रा कॉस्ट होगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारे जो है कुछ कुछ मछलियाँ डेढ़ किलो दो किलो, ये देखिए साइज़ देखिए हमारी मछलियों की, बहुत ही प्यारी साइज़ है दोस्तों। इस बार मैं संतुष्ट हूँ। तो इसीलिए हमने वाटर एक्सचेंज किया, हमने प्रोबायोटिक खिलाया और हमने दानों को उतना ही डाला जितना मछलियाँ खा जाएं प्रॉपर। कुछ लोग क्या होते हैं, इसमें लोग गड़बड़ी क्या करते हैं कि ओवर दाना फेंक देते हैं, ओवर फीडिंग कराने लगते हैं। इससे क्या होता है, जैसे बरसात का मौसम था, बरसात में जब अचानक से टेम्परेचर डिफरेंस होता है तो मछलियाँ दाना नहीं खाती हैं, कुछ लोग फेंक देंगे तो वो दाना जो नहीं खाएंगी तो पानी में जा कर के बैठेगा और दाने का जो पैसा है वो आपका वेस्ट जाता है। तो आप उतना ही दाना खिलाएं जितनी आपकी मछलियाँ खा रही हैं, अच्छे से नहीं खा रही हैं। और पानी को आप बिल्कुल अच्छे से वाटर पैरामीटर वगैरह चेक करते रहे। दोस्तों बहुत ही मज़ा आता है अगर आपकी जितने जो आप प्लान करें हैं वो उसका इम्प्लीमेंटेशन बहुत सही होता है। तो, तो आप भी करिए, आप भी सतर्क होके करिए। बहुत ही अच्छा बिजनेस है, बहुत ही अच्छा, अगर अच्छे तरीके से किया जाए तो Machali Palan बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारा बिजनेस है। बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ढेर सारे टिप्स आपको मिलते रहेंगे, बने रहिए। अगर आप नए हो तो हमसे जुड़ना मत भूलिएगा। जय हिंद, बहुत बहुत धन्यवाद।